Hello everyone, welcome back to my channel Sameena's Little World. कैसे हैं आप सब लोग? I hope बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं अपनी इस डाइनिंग टेबल का मेकओवर, वो भी बहुत आसान तरीके से। अच्छा जी, अब ये वीडियो आप लोग को क्यों देखना चाहिए उसके लिए हम आपके साथ पहले शेयर करते हैं फाइव रीज़न कि ये वीडियो आप लोग के लिए कैसे यूज़फुल हो सकता है। तो जी पहला रीज़न तो ये है कि अगर आप अपनी पुरानी चेयर को नया लुक देना चाहते हैं तो ये वीडियो आप देखें, इसमें आपको बहुत ही अच्छा सा आइडिया मिल जाएगा अपनी पुरानी चेयर को नया लुक देने का। सेकंड है, अगर आपके पास बजट इशू है और आप इस तरीके के रेडीमेड कवर घर में बनाना चाहते हैं तो आप ये वीडियो देखें, क्योंकि इसमें आपको आइडिया मिल जाएगा इस तरीके के कवर बनाने का। थर्ड पॉइंट है, अगर आपके पास पुरानी बेडशीट या फिर ओल्ड कर्टेन्स पड़े हुए हैं तो आप उनका रीयूज़ कैसे करें और किस तरीके से उनको यूज़ करके अपनी पुरानी डाइनिंग टेबल का मेकओवर करें। फोर्थ पॉइंट है, अगर आप स्टिचिंग में कुछ क्रिएटिव और नया सीखना चाहते हैं तो आप ये वीडियो बिल्कुल देखें, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। और अब जो लास्ट पॉइंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो कि है अपने खाली टाइम का यूज़ करें कुछ प्रोडक्टिव करने में, जो बहुत ज़्यादा खुशी देता है और सेटिस्फेक्शन देता है ख़ुद को। तो अगर आप इन फाइव पॉइंट्स में से किसी भी एक पॉइंट से रिलेट करते हैं तो ये वीडियो आप एंड तक देखिए, आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो जी चलिए शुरू करते हैं अपना मेकओवर डाइनिंग टेबल का, जिसके लिए हमने यहाँ पर अपनी एक पुरानी बेडशीट के लिए है जिसका कि कलर और प्रिंट बिल्कुल सही है। तो सबसे पहले हम बना रहे हैं यहाँ पर टेबल मैट, जिसके लिए यहाँ पर हमने ले लिया है एक जूट का कपड़ा और यहाँ पर हमने जो कढ़ाई की लिड होती है उसको रखा है और उसको रख के यहाँ पर हम सर्कल ड्रॉ कर ले रहे हैं। तो जितने भी टेबल मैट बनाने हैं उतने ही सर्कल्स ड्रॉ करने हैं एंड कट करके निकाल लेने हैं। अब जो है ये हमारे सर्कल्स रेडी हो चुके हैं कट होके। तो यहाँ पर हमने फोर सर्कल्स को कट किया है। साथ ही अब इसमें हमें लगानी है फ्रिल, तो उसके लिए हमने अपनी बेडशीट में से इस तरह से फ्रिल कट करी है। इसकी जो चौड़ाई है वो ढाई इंच की हमने रखी है और इसको खूब सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब यहाँ पर हमने एक दूसरा कपड़ा लिया है जो कि रानी कलर का है और उसमें हमने एक इंच की इस तरीके की पट्टियों को निकाला है, कट कर लिया है और जोड़ लिया है। अब जो है हमारी जो फ्रिल हमने कट करी है बेडशीट वाले कपड़े की, उसके ऊपर इस पाइपिंग को रखना है और इस तरह से सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पर हमने जो उल्टी साइड है ना कपड़े की, उसके ऊपर पाइपिंग को इस तरह से लगा दिया है और अब सीधी तरफ में इसको इस तरह से पाइपिंग को पलटते हुए लगाते जाना है। तो इससे क्या होगा ना, जो हमारे सीधी साइड है ना वहाँ पे सिलाई बिल्कुल नीट एंड क्लीन आएगी और पाइपिंग एकदम अच्छे से लग जाएगी। तो ये वाला मेथड हमें काफ़ी ईजी और मतलब सेटिस्फाइड लगता है कि हमारी जो पाइपिंग है वो अच्छे से लग जाती है। अच्छा, सबसे पहले हम आपको टेबल मैट बना के दिखा रहे हैं बिकॉज ये ईजी है, तो ईजी से ही शुरुआत करनी चाहिए। तो टेबल मैट बनाने में कुछ भी टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ इस तरीके से आपको एक जूट का कपड़ा लेना है।
उसको सर्कल में कट कर लेना है और उसके बाद जो उसमें फ्रिल लगानी है जस्ट उसको अटैच कर देना है पाइपिंग लगाने के बाद। तो ये जो हमारी फ्रिल है ना, इसको हमने रख दिया इस पर और यहाँ पर हम छोटी छोटी सी प्लेट्स डालते जा रहे हैं थोड़े थोड़े दूर पे। ये समझ लें कि एक एक इंच का हमने बीच में गैप लिया है। अच्छा, फ्रिल जो हम लगा रहे हैं प्लेट्स डाल के, वो बिल्कुल छोटी छोटी सी प्लेट्स लगानी है because ये हमारी टेबल मैट है तो इसमें बहुत ज़्यादा फ्रिल अच्छी नहीं लगेगी। थोड़ी थोड़ी दूर पर ही हमें अपनी छोटी छोटी सी प्लेट्स को डालना है। यहाँ पर देख सकते हैं पूरा ये सर्कल हमारा कंप्लीट हो गया है। एक पट्टी को कट किया है, जॉइंट लगा दिया है और उसके बाद अगेन यहाँ पर हमने स्टिच कर दिया है छोटी सी प्लेट को डालकर। बस जी इतना ही काम करना है और देख सकते हैं हमारा एकदम डिज़ाइनर सा टेबल मैट बनकर रेडी हो गया है कुछ इस तरह से। अब जो इसकी जो फ्रिल हमने लगाई है वो उठी उठी सी हो रही है, इसलिए ऊपर की तरफ से भी एक सिलाई ज़रूर लगा देना है इस तरह से। जब ये अच्छे से सिल जाए फिर इसको करना है आयरन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। बिना आयरनिंग के ये जो इसकी हमने फ्रिल लगाई है ना, ये उठी उठी सी रहेगी और टेबल मैट बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे। अच्छे से जमा के इस पर आयरन कर देना है और यहाँ पे हमारे टेबल मैट बनकर रेडी हो चुके हैं। चलिए एक और डिज़ाइन बताते हैं आपको टेबल मैट का, जिसके लिए हमने जूट की एक पट्टी और कट करी है, जो कि तीन इंच हमने चौड़ी इसकी जो फ्रिल है वो कट करी है और इसमें हम यहाँ पर ये लेस लगा दे रहे हैं, इसे काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। उसके बाद हमने सर्कल एक और कट किया हुआ है जूट का, उसके ऊपर इस फ्रिल को अटैच करना है। तो सिंपली इसको रखना है, बस इसका प्लेट डालने का मेथड जो है थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें जो है ना प्लेट्स थोड़ी सी बड़ी बड़ी लगानी है, एक इस तरीके से अंदर की तरफ को लगानी है और दूसरी को इसके ऊपर की तरफ इस तरह से लगाना है। प्लेट्स बिल्कुल बराबर बराबर लगानी है, बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ना है, तभी इसका डिज़ाइन और पैटर्न बहुत ही अच्छे तरीके से निकलेगा। देख सकते हैं कुछ इस तरह से, इस तरह से लगाना है। दूसरे वाली प्लेट को ऊपर की तरफ को मोड़ देना है और यहाँ पे मशीन से सिलाई करते जाना है। तो कुछ इस तरह से हमारी प्लेट्स लगती जाएंगी और हमारा एक प्यारा सा टेबल मैट बनकर रेडी हो जाएगा। अच्छा, इस जूट मैट में क्या है ना कि जब आप इसको पीछे से देखेंगे तो इसमें धागे निकलेंगे, तो या तो आप इसको इंटरलॉक करवा लें या फिर खुद से कर लें या फिर कोई एक कपड़ा लगा दें। अब हमने इसको सीधा किया है और यहाँ पर भी हम एक इसमें सिलाई लगा देंगे ताकि जो इस फ्रिल लगाई है ये भी अच्छे से इसमें बैठ जाए और ऐसे उठी उठी सी ना रहे। उसके बाद इसको आयरन ज़रूर से कर लेना है। तो ये मैट का काम हमारा हो गया। अब बनाते हैं चेयर का कवर, जो कि पहले अपर साइड का बनाते हैं। तो यहाँ पर जिसकी चौड़ाई हमारी चेयर की आ रही है वो सेवनटीन इंचेज़ आ रही है। उसके बाद जो इसकी लंबाई हमें रखनी है वो हमें एट इंचेज़ रखनी है। उसके बाद इसमें हम थोड़ी सी फ्रिल ऐड करेंगे तो उसकी भी इसमें लंबाई ऐड हो जाएगी। अब यहाँ पर जो ये है ना, ये हमारा पिलो कवर है जिसमें से हमने साइड से इसका कट करके निकाल दिया है और इसको डबल फोल्ड कर रहे हैं तो ये दो हमारे चेयर के ऊपर वाले कवर बन जाएंगे। अब इसमें हमें लगानी है थोड़ी सी फ्रिल। तो फ्रिल के लिए हमने रानी कलर का कपड़ा लिया है जो कि हमने छः इंच चौड़ी रखी है और उसको हम ऊपर नीचे से फ्रिल को मोड़ लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं आठ इंच की हमें लंबाई रखनी थी तो नौ इंच हमने लंबा रखा है और चौड़ाई हमने रखी है एटीन इंचेस because seventeen inches हमारी चौड़ाई थी। तो जो भी है एक से डेढ़ इंच आप थोड़ा सा मार्जिन लेके चलें स्टिचिंग का। अब यहाँ पर हमने इसको डबल फोल्ड कर लिया है। जो साइड्स हैं उसमें सिंपल स्टिच करना है इस तरीके से।
और दोनों ही तरफ से स्टिच करने के बाद जो इसके कॉर्नर है ना उनको हमें बना लेना है। चेयर का जो ऊपर वाला पार्ट होता है थोड़ा सा चौड़ा होता है, मोटा होता है, तो वो जो है ना वहाँ पर कोने से खड़े हो जाते हैं। उसके लिए क्या करें, ये कोनों पे इस तरीके से सिलाई लगा देंगे ना तो ये कोने ऊपर की तरफ नहीं खड़े होंगे और ऊपर वाले पार्ट जो है ना वो बनकर आसानी से रेडी हो जाएगा। देख सकते हैं कुछ इस तरह से। तो ये ऊपर वाला पार्ट हमारा बन गया है। अब जो हमारी फ्रिल है उसको हमें इसमें अटैच करना है। सिंपली हमने फ्रिल को रख दिया है यहाँ पर और छोटी छोटी सी प्लेट्स अगेन हमें डालनी है। अच्छा, ये जो रानी वाला कपड़ा है ना, इसमें हमने ऊपर से भी इसको पाइपिंग को मोड़ दिया था और नीचे से भी इसको मोड़ दिया था because इसमें काफ़ी सारे धागे निकल रहे थे। अगर आपके कपड़े में धागे ना निकल रहे हैं तो आप बाद में इस पर इंटरलॉक भी करवा सकते हैं, बट अगर आप चाहें तो इस तरह से ऊपर नीचे दोनों तरफ सिलाई लगा के फिर आप फ्रिल को अटैच करेंगे तो धागे बिल्कुल नहीं निकलेंगे और काम थोड़ा आसान हो जाएगा। इसमें भी थोड़ी थोड़ी दूर पे ही हमने गैप लेते हुए प्लेट्स डालते गए हैं और देख सकते हैं पूरी फ्रिल को हमने इसमें अटैच कर दिया है। एक्स्ट्रा जो फ्रिल है उसको निकाल देना है, then यहाँ पे स्टिच करना है और इसको अगेन से सिल देना है। तो जी बस ये जो ऊपर वाला कवर था हमारा बनकर रेडी हो चुका है, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। अब बनाते हैं अपने जो सीट का कवर है उसको। तो उसके लिए सबसे पहले मेज़रमेंट ले लेना है अपनी चेयर का। तो ये जो है लंबाई ले ली है हमने 18 इंचेस आ रही है। चेयर का जो फ्रंट पार्ट है वो भी 18 इंचेस आ रहा है, बट बैक पार्ट जो है ना वो 17 इंचेस आ रहा है। इसी के अकॉर्डिंग इसका जो ऊपर का कवर है उसको कट कर लेना है। Then यहाँ पर हम एक पट्टी लगाएंगे जो कि 5 इंच चौड़ी लेनी है। Then यहाँ पर फ्रिल आ जाएगी 6 इंच की जो हमने कट करके रखी हुई है। तो बस जी अब यहाँ पर इसके कवर को कट कर लेते हैं और बताते हैं कि इसमें क्या ध्यान रखना है कटिंग के टाइम पे। तो ये जो हमारा मेन पार्ट है वो कट हो गया सीट का बीच वाला। उसके बाद ये हमें पट्टी लगानी है 5 इंच की, वो हमने कट कर ली है। Then ये हमें लगानी है फ्रिल जो कि हमने ली है 6 इंच चौड़ी। इस तरीके से तीनों चीज़ें कट हो गई हैं। बट चेयर का जो मेन सीट का कवर है ना उस पर ध्यान रखना है कि ये जो सीट का कवर है ना आगे से 18 इंचेस था, पीछे से 17 इंचेस था, तो उसी के अकॉर्डिंग इसे कट करना है। बाकी पीछे की तरफ सीट में थोड़ी सी गोलाई होती है तो वो भी इसमें देना है, because ये फिटेड कवर बनाने वाले हैं तो इसमें जो कटिंग है ना वो मेन पार्ट होता है, अगर वही गड़बड़ हो जाएगी ना तो ये फिटेड बिल्कुल नहीं बैठने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये पीछे का पार्ट है जो कि हमने थोड़ा सा राउंड शेप दे दिया है। अभी आपको बताएं तो यहाँ से इस तरह से हमने इसमें ड्रॉ कर दिया है और ये जो पार्ट है ना ये 2 इंच का हमने यहाँ पर छोड़ दिया है राउंड करने में, because यहाँ पर चेयर के जो पैर है ना वो आ रहे हैं। और फिर यहाँ से हमने स्लांट में एक निशान लगाया है because जो पीछे का पार्ट है वो 17 इंचेस है तो 18 इंचेस का हमने यहाँ मार्जिन ले लिया है। और इधर जो है ना ये 19 इंचेस पे हमने निशान लगा दिया है, एक एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, यानी कि आधा आधा इंच दोनों साइड में सिलाई में निकल जाएगा, तो फिर हमारा जो कवर है ना बिल्कुल परफेक्ट साइज़ में बैठ जाएगा। तो ये कटिंग का बहुत ख़ास ख्याल रखें जब आप ये कवर बनाएं। तो ये हमने कटिंग करके निकाल दिया है। अब जी बस इसको सिलना स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले चलते हैं मशीन पे और ये जो है ना एक पट्टी जो हमने कट करी थी 5 इंचेस वाली सेम कपड़े में, उसमें यहाँ पर हमें छोटा सा एक नेफे टाइप में मोड़ना है। नेफा इन अ सेंस के बहुत चौड़ा नहीं, ये कह सकते हैं कि आधे इंच से थोड़ा सा चौड़ा इसको मोड़ लेना है। ये क्यों मोड़ना है? ये इसलिए मोड़ना है कि इसमें हमें डालनी है इलास्टिक, ताकि ये जो कवर है ना ये फिटेड कवर में बन जाए।
अब ये पीछे का पार्ट है चेयर का, जो कि हमने राउंड शेप में कट किया था, उसमें हम यहाँ पर डबल फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे ताकि इसमें धागे ना निकलें। और ये इसलिए हमने कट किया है ताकि हमारी जो सीट है ना वो अच्छे तरीके से कवर हो जाए और धूल मिट्टी से पूरी तरीके से प्रोटेक्ट रहे। ये हमने सिल दिया पीछे का पार्ट। अब यहाँ से हमें लगाना है ये वाली पट्टी को, जिसमें कि हमने नेफा मोड़ा है इलास्टिक डालने के लिए। तो जो इलास्टिक डालने वाला पार्ट है उसको नीचे की तरफ रखना है, सीधे पे सीधा कपड़ा रखा है और इस तरीके से इसे स्टिच करना स्टार्ट करना है कॉर्नर से। थोड़ा सा कपड़ा जो है ना इसका पट्टी का बाहर की तरफ निकाल के रखना है। क्यों रखना है ये आगे पता चलेगा। तो बस ये इसको चेयर के जो कवर है ना उस पर इस तरह से अटैच करना है। सीधी सिलाई लगाते जाना है। कॉर्नर के ऊपर आएंगे तो निडल को इस तरह से इंसर्ट करना है, नीचे वाले पार्ट को टर्न कर देना है। Then again जो पट्टी है ना उसको इस तरह से लगाते जाना है। तो ये हमारा चेयर का कॉर्नर बन जाएगा। यहाँ पर ये पट्टी हमारी पूरी तरीके से अटैच हो गई है मशीन में। अब जो है ना इसमें फ्रिल लगानी रहेगी। तो ये जो पट्टी है ना इसी के जस्ट ऊपर हमें फ्रिल को रखना है, सीधे पे सीधा। थोड़ा सा पार्ट आगे की तरफ जो हमने निकाल के रखा है उसे ऐसे ही छोड़ देना है एंड then frill को अटैच करना स्टार्ट करना है। अब यहाँ पर ध्यान क्या रखना है कि जो हमने नेफा छोटा सा मोड़ा है ना वहाँ पे हमें बिल्कुल बीच में सिलाई नहीं करनी है, बिल्कुल ही किनारे पे सिलाई करनी है इस फ्रिल को लगाते टाइम। तो जब आप फ्रिल लगाए ना वही थोड़ी थोड़ी दूर पे छोटी छोटी सी प्लेट्स डालनी है, बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी प्लेट्स नहीं डालनी है। Then जो सिलाई है वो बिल्कुल किनारे पे आनी चाहिए, वरना हमारा जो नेफा हमने छोटा सा मोड़ा है ना वहाँ पर हम इलास्टिक इंसर्ट नहीं कर पाएंगे। तो बस ये छोटी छोटी सी चीज़ों का ध्यान रखना है। Then इसको स्टिच करते जाना है, आसानी से ये कवर बन जाएंगे। देख सकते हैं ये कॉर्नर भी हमारा बन गया था जब हमने पट्टी लगाई थी इसमें। अब वहीं पे ही हमें नीचे की तरफ फ्रिल अटैच करनी है, कुछ इस तरह से इसको अटैच करते जाना है। बस जी हमारी फ्रिल अटैच हो चुकी है, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। और यहाँ पर ये थोड़ा सा आपको पार्ट दिख रहा होगा ये पट्टी वाला, then frill, और ये जो है ना यहाँ पे हमारी डलेगी इलास्टिक। इलास्टिक कैसे डालनी है चलिए वो बताते हैं। तो जो भी आपकी चेयर हो ना उसका इस तरीके से मेजरमेंट ले लेना है। हमें थ्री साइड्स में ही इलास्टिक डालनी है, तो तीनों साइड्स का ही हमने मेजरमेंट लिया है। तो यहाँ पर ये फोर्टी सेवन इंचेस आ रहा है। अब लेनी है गोल वाली इलास्टिक जो कि मार्केट में मिल जाती है आसानी से। बस इस वाली इलास्टिक को लेना है और इसको इंची टेप से मेज़र करना है। फोर्टी सेवन हमारा आया था तो हमें फोर्टी सेवन इलास्टिक नहीं लेनी है, हमें यहाँ पर लेनी है थर्टी सेवन इंच इलास्टिक। यानी जो भी मेजरमेंट हो उसमें से दस इंच यहाँ पर कम कर देना है इलास्टिक को कट करते टाइम। तो हमने अपनी इलास्टिक को कट कर लिया है। Then यहाँ पर हमने सेफ्टी पिन ली है, उसमें अटैच किया है इलास्टिक को, और ये जो हमने छोटा सा नेफा मोड़ा हुआ था ना इसके अंदर इसमें यहाँ पर इलास्टिक को डालते जाना है। एक साइड से स्टार्ट करना है और दूसरी साइड में इस इलास्टिक को निकाल देंगे। तीन साइड में हमने इलास्टिक डाली है क्योंकि हमारा ये कपड़ा स्ट्रेचेबल नहीं है। अब देख सकते हैं यहाँ पे इलास्टिक निकल आई है पिन की हेल्प से, और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे और इसको पक्का कर देंगे। दोनों ही साइड में सिलाई लगा देनी है, इसको पक्का कर देना है। अब यहाँ पर हमने एक पट्टी ली है जो कि नौ इंच चौड़ी है और लंबाई ले ली है करीब एटीन इंचेस की।
और इसको हम यहाँ पे सिलाई कर देंगे, डबल फोल्ड करा है इसको। और अब यहाँ पर हम इसे कॉर्नर से सिलाई लगानी स्टार्ट करेंगे और इस तरह से इसमें सिलाई लगा देंगे। ये हमें एक पट्टी बनानी है या यूँ कहें बेल्ट बनानी है, जो कि हमें टाई करनी है अपने चेयर कवर में और उससे हमें बांधना होगा। तो अब इसको हमने सिल लिया है, अब इसे पलट लेंगे इस तरीके से कुछ, और इसके कॉर्नर है ना मशीन की हेल्प से इसको सीधा करेंगे कॉर्नर्स को बनाते हुए। तो ये हमारी पट्टी बनकर रेडी हो गई है। तो ऐसी ही हमने दो पट्टियाँ बनाई हैं एक चेयर कवर के लिए। अब जो यहाँ पर हमने थोड़ा सा कपड़ा छुड़वाया था स्टार्टिंग में जो पट्टी में, उसी में यहाँ पे इसको अटैच करना है। तो ऊपर से लेके यहाँ पे हमने अटैच किया है इस तरह से और इसे पक्का कर दिया है। चेयर की दूसरी साइड में भी इसी पट्टी को इस तरह से अटैच कर देना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। देख सकते हैं ये पट्टियाँ अटैच हो गई हैं और हमारा जो ये चेयर कवर है बनकर रेडी हो गया है। चलिए जी लगाते हैं इन सारे ही कवर्स को अपनी डाइनिंग टेबल की चेयर्स पे और करते हैं इसको डेकोरेट। तो फ्रंट से इसको इस तरह से लगाना है आगे से यहाँ पे, और पीछे की तरफ इसको धीरे से खींच देना है। ये देख सकते हैं बिल्कुल फिटेड आए हैं कवर। पीछे इसको हल्के हल्के से इसे इंसर्ट कर देना है ताकि ये चेयर पूरी तरीके से कवर हो जाए। जो हमने पट्टियाँ लगाई थी यहाँ पे, ये हमने इस तरीके से बो बना देनी है, नॉट लगा देनी है। और यहाँ देख सकते हैं ये पूरी तरीके से फिक्स हो गया है ये चेयर का कवर, है ना। बढ़िया सा हमारा बन गया है चेयर का कवर। ऊपर वाला जो पार्ट है उसको भी हम कवर कर देंगे इस तरीके का जो हमने कवर बना के रखा है। थोड़ा सा मार्जिन रखें बिकॉज ये स्ट्रेचेबल कपड़ा नहीं है, तो थोड़ा सा आधा आधा इंच का मार्जिन ज़रूर लेते चलें। अब लगा देते हैं डाइनिंग टेबल पे अपने मैट्स को, जो कि बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। आपको इन सारी चीज़ों में सबसे ज़्यादा अच्छा क्या लगा है वो ज़रूर बताइएगा हमें कमेंट बॉक्स में। हमने अपना एक प्यारा सा सेट बनाकर रेडी कर लिया है जो कि बहुत ही सेटिस्फेक्शन दे रहा है हमें। एक्चुअली ये जो इलास्टिक फिटेड कवर है ना, ये हमने फर्स्ट टाइम ट्राई किए हैं बिना कहीं देखे, बस एक आइडिया से सोचा इनको बना कर देखते हैं और देखिए ये बन गए हैं। तो बहुत ही ज़्यादा खुशी लगती है जब आप अपने माइंड में कुछ सोचते हैं और उसको क्रिएट कर लेते हैं। तो जैसा हमने सोचा था वैसा अपना बना लिए हैं डाइनिंग टेबल के मैट्स को एंड कवर्स को। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। यूज़फुल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए हो तो, और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए जी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और अपने घर को सजाते रहिएगा। किस तरीके के वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि उसी से रिलेटेड वीडियोस हम आपके साथ आगे शेयर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.